नमस्कार दोस्तों, मैं विजय और स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं bajaj कंपनी की तरफ से आने वाली Bajaj Maxima cargo petrol plus CNG option में ये शोरूम में भी अवेलेबल है। तो इस गाड़ी के बारे में आज इस वीडियो में हम संपूर्ण जानकारी जो है इस वीडियो में देखने वाले, जैसा कि Engine Specifications क्या है, गाड़ी का Mileage कितना है, CNG टैंक फुल करने पर आपको ये गाड़ी जो है कितने किलोमीटर तक जा सकती है, Mileage कितना है और इस गाड़ी का ऑन रोड कीमत जो है वो क्या है, ऐसी सभी जानकारी आज की इस वीडियो में हम हिंदी में देखने वाले। तो पहली बार हमारे चैनल पे आए हो तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब भी कीजिए, बेल आइकन प्रेस करके बेल आइकन प्रेस करके रखिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और चैनल पे नए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए और लाइक भी कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर कीजिए और पसंद आए वीडियो तो लाइक भी कर सकते हैं। दोस्तों अगर ये गाड़ी आपको पुणे में से लेनी होगी तो आप Laxmi Bajaj Showroom Wakad Pune इस शोरूम को विजिट कर सकते हैं। शोरूम की सभी कॉन्टैक्ट डिटेल्स और एड्रेस जो है वो वीडियो में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों में आपको देखने को मिलेगी। तो चलिए दोस्तों आज का ये वीडियो जो है हम स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों आज का ये वीडियो हम स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले इस गाड़ी का नाम जो मैं आपको बताता हूँ, bajaj कंपनी की तरफ से आने वाली Maxima C cargo petrol plus CNG commercial segment में सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली ये गाड़ी है। और इस गाड़ी का लुक भी आप देख सकते हैं फ्रंट का कैसा है। सबसे पहले इस गाड़ी का मैं आपको की दिखा देता हूँ, कंपनी की तरफ से की जो आपको कैसी देखने को मिलती है। कुछ इस प्रकार की जो गाड़ी की दी गई और bajaj की बैजिंग आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। दो की जो आपको इस गाड़ी के साथ कंपनी की तरफ से मिलती है। उसके बाद दोस्तों फ्रंट की तरफ चलते हैं। अभी फ्रंट का लुक भी आप देख सकते हैं, सामने का ग्लास एरिया भी काफ़ी बड़ा दिया गया है जो कि विजिबिलिटी में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएगा गाड़ी चलाते समय। आगे वाली गाड़ी है जो वो क्लियरली दिख सकती है गाड़ी चलाते समय। सिंगल वाइपर जो आपको थ्री व्हीलर सेगमेंट में देखने को मिलता है और आपने बहुत सारी थ्री व्हीलर गाड़ियों में देखा है कि सिंगल वाइपर जो है तो वो आता है इस गाड़ियों में। और सेंटर में आपको यहाँ पे नंबर प्लेट लगाने के लिए कंपनी की तरफ से जगह दी गई। इंडिकेटर का सेटअप जो आपको हेलोजन में ही मिलता है और साइड व्यू मिरर भी काफ़ी अच्छे दिए गए ताकि आने वाले पीछे की गाड़ी जो है वो क्लियरली दिखती भी है गाड़ी चलाते समय। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे की तरफ bajaj मैक्सिमा की क्रोम में बैजिंग आपको देखने मिले, वो भी काफ़ी अच्छा दिखता है और लुक भी उससे एनहांस होता है और गाड़ी का लुक भी काफ़ी अच्छा दिखता है। उसी के साथ नीचे की तरफ मडगार्ड या फेंडर आपने देखा तो यहाँ पे मडगार्ड फेंडर जो है मेटल में दिया गया है और वो काफ़ी मजबूत है और बिल्ड क्वालिटी भी गाड़ी की काफ़ी अच्छी दी गई कंपनी की तरफ से। यहाँ पे आपको CNG का स्टिकर देखने को मिलता है ताकि ये गाड़ी जो है पेट्रोल प्लस CNG ऑप्शन में आती है, इसलिए CNG का स्टिकर जो है वो लगाया गया है कंपनी की तरफ से। हेडलाइट का सेटअप जो है वो राउंड शेप में मिलता है और हेडलाइट जो है आपको हेलोजन बल्ब सेटअप में दिए गए। इसका रात में हेडलाइट का थ्रो भी काफ़ी अच्छा और ब्राइट है। ये गाड़ी जो है मैंने चला कर भी देखी है और काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस इस गाड़ी का आपको देखने को मिलेगा। उसके साथ फ्रंट का टायर साइज़ अब हम देखते हैं। फ्रंट का टायर साइज़ जो वो भी अच्छा दिया है इस गाड़ी में। टायर साइज़ जो है फ्रंट और रियर की तरफ का दस इंच का टायर जो है फ्रंट और रियर की तरफ दिया गया है। सस्पेंशन जो है आपको फ्रंट में हेलिकल स्प्रिंग टाइप सस्पेंशन दोनों तरफ मिलता है। और ब्रेक की बात करें तो यहाँ पे इस गाड़ी में आपको फ्रंट में और रियर में ड्रम ब्रेक का यूज जो है वो किया गया है जो कि काफ़ी अच्छा है। और कमर्शियल गाड़ियों में आपने देखा है कि ड्रम ब्रेक का यूज ही करते हैं कंपनी।
और टायर साइज जो है वो भी काफ़ी अच्छा है। और एम आर एफ कंपनी के टायर जो है आपको इस गाड़ी में तीनों भी टायर जो है एम आर एफ कंपनी के दिए गए। अब चलते हैं गाड़ी के डायमेंशन की तरफ। इस गाड़ी के डायमेंशन जो है वो क्या क्या दिए गए वो अब हम देखते हैं। और इस साइड का लुक भी आप ओवरऑल देख सकते हैं, गाड़ी देखने में भी काफ़ी अच्छी है। और इस गाड़ी का डायमेंशन देखा जाए तो टोटल लेंथ जो है इस मैक्सिमा कार्गो गाड़ी की वो बत्तीस सौ तीस एम एम इतना, विड्थ जो है इस गाड़ी की one four nine three M M इतनी है और टोटल हाइट जो इस गाड़ी की अठारह सौ अठारह एम एम इतनी है। गाड़ी का व्हील बेस भी काफ़ी अच्छा है, इक्कीस सौ पच्चीस एम एम इतना गाड़ी का व्हील बेस है। और ग्राउंड क्लियरेंस देखा जाए तो इस गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी अच्छा कंपनी की तरफ से दिया है, one ninety five M M, एक सौ पंचानवे एम एम इतना ग्राउंड क्लियरेंस है। ताकि इसी वजह से आप ये गाड़ी जो है वो गांव में भी चला सकते हैं और सिटी में भी इस गाड़ी का कंफर्टेबल यूज़ कर सकते हैं कमर्शियल सेगमेंट में। और काफ़ी अच्छा लुक मुझे इस गाड़ी का देखने को मिलता है। और इस गाड़ी में आपको कलर ऑप्शन भी मिलते हैं, दूसरा जो कलर है वो रेड कलर भी इस गाड़ी में आता है। उसके बाद दोस्तों ये जो डोर दिया गया है वो भी काफ़ी अच्छा दिया गया है। यहाँ पे डोर हैंडल ब्लैक कलर में मिलते हैं। यहाँ पे आप गाड़ी की की लगा के लॉक भी कर सकते हैं ये जो डोर है। और विंडो जो है आपको इस प्रकार मिलती है, आप ऐसे एडजस्ट भी कर सकते हैं हवा आने के लिए, और ओपन और क्लोज भी इस प्रकार कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों ये जो गाड़ी ये कमर्शियल सेगमेंट में ज़्यादातर यूज़ होती है, इसीलिए आपको पीछे की तरफ कार्गो बॉडी देखने को मिलती है। और इस कार्गो बॉडी की डायमेंशन मैं अभी आपको बताता हूँ। इस गाड़ी की जो लंबाई है कार्गो बॉडी की वो 5.8 फीट है और चौड़ाई जो देखा जाए तो इस गाड़ी का कार्गो बॉडी का जो चौड़ाई है वो 4.10 फीट इतना है। इस गाड़ी की कार्गो बॉडी देख सकते हैं, जो हम हौदा बोलते हैं वो काफ़ी बढ़िया दिया गया है। यहाँ पे आप बहुत सारा सामान लोड करके ले जा सकते हैं। और इस गाड़ी का जो कार्गो बॉडी का लोडिंग कैपेसिटी है, पेलोड कैपेसिटी, वो 600 किलो तक है। 600 किलो तक लोड इस गाड़ी में आप लेके जा सकते हैं और लेके आ सकते भी। उसी के साथ यहाँ पे पीछे का टायर जो है वो सेम दिया गया है, एम आर एफ कंपनी का टायर, और मड फ्लैप जो है आपको यहाँ पर भी देखने को मिलता है। और दोस्तों एक अच्छी बात, ये गाड़ी पेट्रोल प्लस सीएनजी होने के बावजूद इस कंपनी ने इस गाड़ी में आपको पेट्रोल का टैंक भी एक अदर ऑप्शन दिया गया है। और पेट्रोल टैंक का कैपेसिटी जो है वो ढाई लीटर का है, 2.5 लीटर का पेट्रोल टैंक की कैपेसिटी इस गाड़ी में आपको देखने को मिलती है, जो कि इमरजेंसी यूज़ में आप कर सकते हैं। और सीएनजी का सिलेंडर जो है वो आपको इस तरफ मिलता है, नीचे की तरफ। आगे हम वीडियो में सीएनजी के सिलेंडर की बात करने वाले। अब चलते हैं पीछे की तरफ। पीछे का लुक जो है इस गाड़ी का मैक्सिमा का काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सीएनजी का स्टिकर यहाँ लगा हुआ है। सेंटर में बजाज मैक्सिमा की बैजिंग देखने को मिलेगी, सी की बैजिंग राइट साइड में दी गई है। उसके बाद दोस्तों ये दोनों लीवर का यूज़ करके आप ये नीचे भी कर सकते हैं। कुछ सामान वगैरह ज़्यादा होगा तो आप वो नीचे करके आप लोड जो है वो कर सकते हैं। उसी के साथ नीचे की तरफ टेल लाइट का डिज़ाइन भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और टेल लाइट का सेटअप जो है वो हेलोजन बल्ब में दिया गया है, जो कि इंडिकेटर, ब्रेक लाइट और रिवर्स लाइट आपको इस प्रकार देखने को मिलता है। और यहाँ पे नीचे एक जाली भी दी गई और इंजन जो है इसका इसके नीचे दिया गया है। और आप इधर वीडियो में देख सकते हैं इंजन जो है यहाँ पे दिया गया है। और इंजन स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इस गाड़ी में आपको 236 सीसी का इंजन मिलता है, जो कि बी एस सिक्स इंजन है। और इसकी इंजन की मैक्सिमम पावर जो है वो आपको 7.30 किलोवाट मिलती है, जो कि 4750 आरपीएम तक पावर जो है वो प्रोड्यूस करता है। और मैक्सिमम टॉर्क जो है इस इंजन का 16.5 न्यूटन मीटर टॉर्क जो है जनरेट करता है। ये जो इंजन 236 सीसी का है, 3500 आरपीएम तक टॉर्क जो है वो जनरेट करता है। उसके बाद दोस्तों गाड़ी का इस साइड का लुक देखते हैं और इस साइड में भी आपको ये कुछ इस प्रकार मिलता है। टायर साइज तीनों के सेम दिए गए। तो दोस्तों एक अच्छी बात जो है, यहाँ पर आपको हुक देखने को मिलता है दोनों तरफ, ताकि इसी की वजह से आपके गाड़ी में अगर मटेरियल या सामान ज़्यादा होगा तो आप डोरी से बांध भी सकते हैं। इसी के लिए कंपनी ने ये माइंड में रख के हुक भी दोनों तरफ दिए गए, इसका यूज़ भी आप कर सकते हैं। सीएनजी का सिलेंडर जो है आपको यहाँ पे नीचे की तरफ देखने को मिलता है और ये भी लॉकेबल सिस्टम में आता है। यहाँ पे आप गाड़ी की की लगा के लॉक भी कर सकते हैं। सीएनजी का प्लेट जो है आपको यहाँ देखने को मिलता है। मैं एक बार आपको खोल के दिखाता हूँ। अगर आपको ये सीएनजी गैस जो है इस गाड़ी में भरना हो तो यहाँ पे आप गाड़ी की की लगा के कुछ इस प्रकार खोल सकते हैं और सीएनजी गैस जो है यहाँ पे भर सकते हैं। सीएनजी का जो सिलेंडर है वो आपको छः किलो का मिलता है। और गाड़ी का ये माइलेज मैं आपको अभी बताता हूँ। गाड़ी का जो माइलेज है वो आपको पैंतीस का मिलता है, थर्टी फाइव का मिलता है, जो कि एक किलो के सीएनजी में आप थर्टी फाइव किलोमीटर तक जा सकते हैं। और दोस्तों ये जो मैंने माइलेज बताया थर्टी फाइव किलोमीटर पर केजी, ये माइलेज कम ज़्यादा भी हो सकता है। आप लोग गाड़ी कैसे चलाते हैं और ड्राइवर गाड़ी कैसे चलाता है उसके ऊपर डिपेंड होता है। चलते हैं दोस्तों गाड़ी के इंटीरियर की तरफ। गाड़ी का इंटीरियर जो कैसा दिया गया है वो अभी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे एयर इंटेक भी आपको इधर देखने को मिलता है और यहाँ पर एक विंडो भी दिया गया है जो कि हवा आने में इसकी मदद भी होती है और पीछे गाड़ी रिवर्स करने में भी काफ़ी अच्छी मदद मिलती है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो डोर दिया गया है, यहाँ पे डोर हैंडल जो ब्लैक कलर में मिलते हैं और यहाँ पर भी लॉकेबल सिस्टम है, आप गाड़ी की की लगा के लॉक भी कर सकते हैं। डोर विंडो एडजस्ट करना होता है आप इस प्रकार ही एडजस्ट कर सकते हैं और साइड व्यू मिरर आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। अभी हम चलते हैं गाड़ी के इंटीरियर में और इंटीरियर कैसा है वो देखते हैं। डोर ओपन करना होता है कुछ इस प्रकार आप खोल सकते हैं और लगा सकते हैं और गाड़ी की बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी दी गई। डोर ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे एक लीवर मिलता है। अगर आप अंदर बैठे हो और आपको बाहर आना है तो आप इस लीवर का यूज़ करके डोर जो है वो खोल सकते हैं और अंदर से बाहर निकल सकते हैं। यहाँ पे एक बैटरी मिलता है, उसी के साथ स्पेयर व्हील या स्टेपनी हम बोलते हैं वो यहाँ पर दिया गया है। और सीट भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी की दिए गए, कंफर्टेबल ड्राइवर जो है इस गाड़ी को चला सकता है बैठ के। बैक सपोर्ट भी यहाँ पर देखने को मिला है। सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पर कंपनी की तरफ से एक फायर एक्सटिंग्विशर भी दिया गया, ये भी काफ़ी अच्छी बात है। इस गाड़ी में आपको रिवर्स गियर जो है वो यहाँ पर देखने को मिलता है, ब्रेक ऑयल ब्रेक लीवर जो है यहाँ दिया गया है।
उसके बाद दोस्तों इस गाड़ी में हैंड ब्रेक जो है तो आपको यहाँ दिया गया है कंपनी की तरफ से। अब हम अंदर की तरफ बैठते हैं और क्या-क्या फीचर जो है इंटीरियर में देखने को मिलता है वो भी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर एक स्विच दिया गया है, आपको दो प्रकार के स्विच मिलते हैं, एक हज़ार लाइट या पार्किंग लाइट का स्विच दिया गया है। उसके बाजू में आपको पेट्रोल से सीएनजी या सीएनजी से पेट्रोल में स्विच करने के लिए स्विच दिया गया है, ताकि आप सीएनजी पर चलाना होगा गाड़ी तो सीएनजी का प्रेस कर सकते हैं और पेट्रोल में चलाना होगा तो पेट्रोल का स्विच जो है प्रेस करके गाड़ी चला सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हैंडल बार भी काफ़ी अच्छा दिया गया है। क्लच लीवर जो है आपको लाइट देखने को मिलता है। इस गाड़ी में आपको गियर जो है वो चार मिलते हैं और एक रिवर्स गियर जो है वो यहाँ पे नीचे की तरफ दिया गया है। स्विचेस की बात करें तो यहाँ पे लेफ्ट एंड राइट इंडिकेटर का स्विच यहाँ दिया गया है। हेडलाइट का अपर डिपर का स्विच आपको यहाँ देखने को मिलता है। राइट साइड में एक्सेलेटर लीवर जो है यहाँ दिया गया है, उसकी ग्रिप भी काफ़ी अच्छी है। और स्विचेस की बात करो राइट साइड में आपको वाइपर के कंट्रोल यहाँ मिलते हैं। हेडलाइट ऑन करना होगा तो आप यहाँ से कर सकते और हॉर्न दबाना होगा तो आप इस स्विच का यूज जो है कर सकते। गाड़ी का हॉर्न का आवाज़ जो है एक बार हम देखते हैं। गाड़ी का हॉर्न का आवाज़ भी काफ़ी अच्छा दिया गया। और इस हैंडल बार के सेंटर में आपको यहाँ पर भी डिसेंट ऐसा स्पेस दिया गया है, यहाँ पे आप कॉइन वगैरह रख सकते हैं। और ये जो फ्यूल गेज जो दिया गया है वो सीएनजी का है और पेट्रोल का है, ताकि सीएनजी गैस ताकि सीएनजी गैस जो है वो सिलेंडर में कितना बचा है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। One two three four level जो है वो यहाँ दिया गया है। तो राइट साइड में यहाँ पे एक लॉकेबल ग्लो बॉक्स मिलता है, यहाँ पर आप कुछ ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स, गाड़ी के डॉक्यूमेंट्स या यूज़र मैनुअल यहाँ पर रख सकते हैं। और यहाँ पर भी डिसेंट स्पेस दिया गया है, यहाँ पे आप कॉइन वगैरह या मोबाइल वगैरह भी रख सकते हैं। बारह वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। और स्पीडोमीटर भी गाड़ी का काफ़ी अच्छा दिया गया है, एनालॉग में स्पीडोमीटर मिलता है। गाड़ी का किलोमीटर कितना होगा आप यहाँ पर देख सकते हैं। लेफ्ट एंड राइट का इंडिकेटर अब अगर आपने दिया होगा तो उसका इंडिकेशन यहाँ पर देखने को मिलता है। आरपीएम लिमिट का इंडिकेशन भी यहाँ दिया गया है। bajaj की बैजिंग आपको यहाँ देखने को मिलती है। उसके बाद दोस्तों वार्निंग इंडिकेटर जो ऊपर की तरफ मिलते हैं, न्यूट्रल का इंडिकेशन जो आपको इस साइड दिया गया है। और ओवरऑल डैशबोर्ड जो है वो ब्लैक कलर में आपको मिलता है, वो भी काफ़ी देखने को अच्छा लगता है। और वाइपर मोटर जो आपको यहाँ देखने को मिलती है। ऊपर की तरफ जो है यहाँ पे एक केबिन लाइट भी मिलता है, वो आप चालू भी कर सकते हैं। मैं एक बार आपको चालू करके दिखाता हूँ। यहाँ पे नीचे की तरफ एक स्विच दिया गया है, उसी की मदद से ये लाइट जो है केबिन लाइट स्टार्ट कर सकते हैं। और रात को इस केबिन लाइट की काफ़ी अच्छी मदद भी होती है। और ओवरऑल आगे का व्यू आपको कुछ इस प्रकार देखने को मिलता है। अब चलते हैं दोस्तों इस गाड़ी की कीमत की तरफ। इस गाड़ी का ऑन रोड कीमत जो है वो कितना देखने को मिलता है वो हम देखते हैं।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने देखा bajaj कंपनी की तरफ से आने वाली Bajaj Maxima cargo petrol plus CNG, ये जो गाड़ी है कमर्शियल सेगमेंट में बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। और इस गाड़ी की सभी जानकारी आज की इस वीडियो में हमने देखा, गाड़ी में क्या-क्या फीचर दिए गए थे, माइलेज कितना था इस गाड़ी का और कितना माइलेज जो इस गाड़ी से आपको मिल सकता है। इस गाड़ी का जो कीमत है वो two lakh ninety three thousand five hundred rupees इतना है। तो मैं मैंने ये जो कीमत बताई है two lakh ninety three thousand five hundred rupees. अगर आप ये वीडियो इस गाड़ी का कुछ दिनों के बाद देखते हो तो कीमत बदल भी सकती है या आपके शहर में कुछ कीमत अलग भी हो सकती है। तो आप अपने नज़दीकी bajaj के थ्री व्हीलर शोरूम में जाके विजिट कर सकते हैं ऑन रोड कीमत के लिए।
और आपको ये गाड़ी पुणे में से लेनी होगी तो आप Laxmi Bajaj showroom Wakad Pune इस शोरूम को विजिट कीजिए और गाड़ी देख सकते हैं। और लोन रिगार्डिंग कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप शोरूम का जो कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है उस शोरूम के कॉन्टैक्ट नंबर पे कांटेक्ट कीजिए और पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कैसे लगा Bajaj Maxima cargo petrol plus CNG इस गाड़ी का कमेंट में ज़रूर बताइए। और वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिए, सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन भी प्रेस करके रखिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में अगली गाड़ी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।